ब्राज़ील ने china की वैक्सीन को ठुकरा कर भारत से मदद मांगी है, क्योंकि china की वैक्सीन के जो नतीजे आए हैं वो बहुत ही खराब हैं। पहले 50 परसेंट इसको सही माना जा रहा था, लेकिन अभी जो लेटेस्ट नतीजे आए हैं उसमें सिर्फ़ 30 परसेंट ही यह वैक्सीन कारगर है। जो आंकड़े वो china वैक्सीन के बहुत ही खराब हैं। तो ब्राज़ील ने china वैक्सीन अपनी जनता को लगाने को मना कर दिया है। दूसरी तरफ़ ब्राज़ील ने भारत से मदद मांगी है Indian vaccine के लिए। ब्राज़ील ने मोदी को एक लेटर लिखा है कि अर्जेंट बेस पर हमें दो मिलियन डोज दे, जो कि लगभग 20 लाख होती है, लेकिन भारत ने अभी मना कर दिया है। दुनिया भर के कई देशों में कोरोना टीकाकरण की शुरुआत हो गई है, लेकिन इसी बीच नार्वे में फाइजर की कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लेने के बाद 23 लोगों की मौत हो गई है। दोस्तों, भारत की वैक्सीन में कोई ज़्यादा बड़ा कोई साइड इफ़ेक्ट अभी तक देखने को नहीं मिला है, इसलिए पूरी दुनिया में भारत की वैक्सीन को अच्छा माना जा रहा है। china के फैलाए गए कोरोना वायरस के बाद भारत की बनी वैक्सीन की डिमांड बहुत से देश करने लगे हैं, जिसमें ब्राज़ील भी है। ब्राज़ील भारत से बहुत रिक्वेस्ट कर रहा है वैक्सीन के लिए, क्योंकि china कंपनी सिनोवा ने ब्राज़ील को पूरी तरह से धोखा दिया है। दरअसल ब्राज़ील भी ब्रिक देशों का हिस्सा है। उसने china से साझेदारी बढ़ाने के लिए china से वैक्सीन को अपने यहाँ ट्रायल की मंजूरी दी थी। चाइनीज़ वैक्सीन के जो रिज़ल्ट आ रहे हैं वो बहुत ही निराशाजनक हैं। एक इंग्लिश न्यूज़पेपर की रिपोर्ट के अनुसार चाइनीज़ वैक्सीन की जो क्षमता है वो सिर्फ़ 50 परसेंट है। इसकी क्षमता बहुत ही कम है। जो इसके बाद लास्ट स्टेज ट्रायल में पाया गया, जो अभी लेटेस्ट रिज़ल्ट आया है उसमें चाइनीज़ वैक्सीन की सिर्फ़ 30 परसेंट ही क्षमता है कोरोना को रोकने की। लेकिन भारत की कोरोना वैक्सीन की क्षमता जो है नब्बे परसेंट से ज़्यादा है। यह भारत के लिए गौरव की बात है। इसलिए ब्राज़ील ने china वैक्सीन को अप्रूवल नहीं दिया है। ब्राज़ील की पॉपुलेशन तकरीबन 21 करोड़ है। यहाँ की स्थिति दिन प्रतिदिन बहुत खराब हो रही है। कोरोना से ब्राज़ील में रोज साठ हज़ार नए केस आ रहे हैं, जिसको देखते हुए ब्राज़ील प्रेसिडेंट बोलसोनारो ने भारतीय प्रधानमंत्री को एक स्पेशल लेटर लिखा है, भारत हमें कोरोना वैक्सीन भेजे। ब्राज़ील ने मांग की है कि हमें टू मिलियन यानी कि 20 लाख वैक्सीन की डोज इमरजेंसी उपलब्ध कराए, क्योंकि भारत सहित कई देशों में वैक्सीन लगने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। लेकिन ब्राज़ील में यह प्रक्रिया अभी शुरू ही नहीं हुई और पूरी तरह ठप पड़ी है। एक तो वहाँ साठ हज़ार केस रोज आ रहे हैं और उस पर ब्राज़ील में प्रेसिडेंट इलेक्शन 2022 में होने हैं, जिसको देखते हुए ब्राज़ील प्रेसिडेंट ने अपने देशवासियों की नाराज़गी से बचने के लिए उन्होंने भारतीय pm modi को लेटर लिखा है। उस लेटर को अपनी पब्लिक को सार्वजनिक करते हुए कहा है, उन्होंने भारत से मदद की गुहार मांगी है और भारत से वैक्सीन जल्द से जल्द आ जाएगी। इसके साथ ही मीडिया रिपोर्ट में यह निकल कर आ रहा है कि ब्राज़ील ने एक कार्गो प्लेन भारत भेजा है कोरोना वैक्सीन लेने के लिए, जो कि ब्राज़ील की जनता को गुस्सा शांत करने के लिए है, लेकिन भारत से उसको निराशा ही हाथ लगी है। लेकिन हिंदुस्तान टाइम्स के हवाले से यह खबर निकल कर आ रही है, भारत के एक्सटर्नल स्पोक्स पर्सन अनुराग ने यह जानकारी दी है कि भारत अभी किसी दूसरे देश को कोई कोरोना वैक्सीन नहीं दे रहा है। भारत ने अभी कोरोना वैक्सीन एक्सपोर्ट करने का कोई फैसला नहीं लिया है, क्योंकि खुद भारत में वैक्सीन प्रोग्राम की अभी शुरुआत ही हुई है। अभी दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करने में अभी और समय लग सकता है। ब्राज़ील को भारत के इस बयान से निराशा तो होने वाली है, क्योंकि खुद ब्राज़ील की फॉरेन मिनिस्ट्री ने खुद ऐलान किया था कि भारत एक कार्गो प्लेन भेज रहा है, अब जवाब भी भारत की एक्सटर्नल मिनिस्टर से ही मिला है। भारत का वैक्सीन प्रोग्राम 16 जनवरी से शुरू हो चुका है। भारत की आबादी भी एक अरब सैंतीस करोड़ के लगभग है, क्योंकि भारत को पहले अपनी खुद की मदद करनी होगी, जब ही वो बाकी देशों की मदद कर पाएगा। क्योंकि आज के समय ब्राजील को वैक्सीन देने में यह परेशानी आएगी, क्योंकि भारत के साथ साथ और देश भी भारत से वैक्सीन की मांग कर रहे हैं। इसलिए भारत आज के समय कोरोना वैक्सीन सिर्फ़ ब्राजील को देता है तो बाकी देश भी भारत से नाराज़ हो सकते हैं। अगर भारत सबकी नाराज़गी देखते हुए सबको वैक्सीन देता है तो फिर भारत का क्या होगा? लेकिन भारत में कुछ राजनीतिक पार्टियाँ अपनी ही वैक्सीन को बदनाम करने का काम कर रही हैं। कांग्रेस के प्रवक्ता रशीद अलवी ने कहा, अगर यह वैक्सीन सेफ़ है तो प्रधानमंत्री क्यों नहीं लगवाते? वो ये कह रहे हैं ये वैक्सीन सेफ़ नहीं है, इसलिए प्रधानमंत्री वैक्सीन नहीं लगवा रहे। समाजवादी पार्टी के रहमान बोल रहे हैं कि भारत वैक्सीन को पहले टेस्ट कराए, उसके बाद लगाए। शायद वो ये भूल रहे हैं कि ये टेस्ट होके भारत में ही बनी है तो इसको अब और कहाँ टेस्ट कराएँ। कांग्रेस के जाने माने प्रवक्ता मनीष तिवारी ने भी इस पर सवाल उठाते हुए कहा कि जैसे बाहर देशों में प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति ने टीका लगवाया तो भारत के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री टीका क्यों नहीं लगवा रहे? इस पर बीजेपी ने जवाब देते हुए कहा, सबसे पहले जनता है, उसके बाद नेता है। लेकिन आपको क्या लगता है, भारत को कोरोना वैक्सीन दूसरे देशों को देनी चाहिए या खुद पहले अपने देश के सभी लोगों को टीका लगाना चाहिए? नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकॉन का बटन भी दबाएँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।